आपको, दर्शकों को और को पैनलिस्ट को। पहले तो मैं आपको बधाई देता हूं कि, कि आलोक जोशी ने जिस जिस साफ गोई से इस बात को प्रस्तुत किया, और मैं अनेक बहसों बहसों में रहा हूं, ये पहली बहस है जहां भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कोई औपचारिक प्रवक्ता के रूप प्रवक्ता बैठा है जिसका भारतीय जनता पार्टी के में एक गाढ़ा इतिहास है। जैसे अमिताभ सिन्हा जी राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य रहे हैं, वरना जब से ये ये घोटाले का स्वरूप लेता जा रहा है, जो कि टू जी और, और सीडब्ल्यूजी के और तमाम घोटालों से बड़ा स्वरूप लेता जा रहा है, तब से भारतीय जनता पार्टी के सांसद मंत्री जो कि मक्खी उड़ने पे भी टीवी पर आ जाते थे अपने चुनिंदा चैनलों पे, गायब हैं, बहसों से गायब हैं। ये डरे हुए क्यों हैं? प्रधानमंत्री जी की अडानी जी के साथ जितनी तस्वीरें हैं उतनी तस्वीरें तो अमिताभ सिन्हा जी की उनके साथ नहीं होंगी और भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े मंत्रियों की नहीं होंगी। शायद इसलिए डरे हुए होंगे या फिर इसलिए डरे हैं। मैं क्यों कह रहा हूं कि टू जी और सीडब्ल्यूजी के घोटालों से बड़ा स्वरूप लेते लेता जा रहा है। इस सरकार ने अपने चुनिंदा पूंजीपतियों को की मदद के लिए 11 लाख करोड़ का का एनपीए राइट ऑफ किया है, और इस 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 अभी इस अदानी ग्रुप समूह के साथ जो हो रहा है उसमें 11 लाख करोड़ साफ हो चुके हैं। तो जितना पिछले आठ साल में सरकार ने एनपीए राइट ऑफ किया है उतना तो मार्केट राइट ऑफ हो रहा है। एक संसद में बयान 2021 में जारी हुआ था जवाहर सरकार जी का, संसद में, राज्यसभा में। उन्होंने कहा कि 2014 में अदानी जी के, के, के साथ प्रधानमंत्री ओथ लेने आए थे, उस समय अदानी जी की संपत्ति करीब सैंतालीस हजार करोड़ थी और जनवरी 2023 में उनकी संपत्ति लगभग 11-12 लाख करोड़ होगी, शायद अमिताभ सिन्हा जी को और स्वदेशी जागरण मंच को पता होगा। इस 11-12 लाख करोड़ में एलआईसी का क्या योगदान है, जहां की तीस हजार तीस करोड़ भारतीयों का पैसा है और उनका इंश्योरेंस है। एसबीआई का क्या योगदान है? क्या एलआईसी ने किसी अन्य समूह को इतना पैसा दिया है? एलआईसी को यह उजागर करना चाहिए। क्या एसबीआई ने इस समय किसी अन्य समूह को इतना पैसा दिया है?
ये उजागर हो पाएगा या ठंडे बस्ते में चले चला जाएगा? राजनीतिक चिल्पों, आरोप प्रत्यारोप में ही बात खत्म हो जाएगी, हकीकत सामने आएगी क्या?
ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का की, की, के अप्रूव होना चाहिए ताकि भारतीय जनता पार्टी इस तरीके से अपने गाढ़े मित्रता में इस मित्र काल में इस इस घोटाले का सफाया न कर दे। जब ज्वाइंट पार्लियामेंट्री पार्लियामेंट्री कमेटी की, की, की प्रोब होगी, इस अगर ये घोटाला राष्ट्रवाद है और इस पे सवाल करना एंटी नेशनल है, तो मुझे लगता है कि इससे बड़ी अंधभक्ति कुछ नहीं हो सकती है। जो लोग इस घोटाले को राष्ट्रवाद कह रहे हैं वो सब उस इस घोटाले का हिस्सा साबित होंगे जिस दिन संसदीय समिति बैठेगी।
पर ये आरोप है, अभी घोटाला हुआ है या नहीं।